बिस्मिल्लाहिर्रह्मानिर्रहीम असलामलेकुम तू अलव यू वेलकम टू चैनल के अंदर प्लेलिस बनाईगी है चैनल को ओपन करें प्लेलिस्ट में जाए टैन्थ क्लास मैथ का फोल्डर ओपन करें वहां से आप अपने लेसंस इजिली फाइंड आउट कर सकते हैं स्टा के नेचर आफ रूट को हम बताएंगे कैसे के इस फिशन है इसके रूट कैसे हैं तो हम डिस्क्रेमिनर्ट के जरीए नेचर आफ रूट को बताएंगे हमारे पास अगर डिस्क्रेमिनर्ट जो है mismo स्केर माइनस फूरेसी अगर इकॉल तो जीरो आ जाए सबसे फेले हम बात करेंगे अगर डिस्क्रामिट जयो हो इकॉल तो हमारे बाएंज रूट्स होंके वह इकॉल होंगे और इकॉल भी होंगे और रैशनल भी होंगे तो हमार पास rational और equal roots होंगे अब हम बात करेंगे अगर हमार पास answer जो है वो less than zero आजाए इनके discriminant जो है बी स्क्वेर माइनस 4 AC अगर यह less than zero आजाए तब हमार पास imaginary roots बनेंगे तो roots जो होंगे वो imaginary होंगे और unequal भी होंगे और irrational भी होंगे तो हमारे पास यह सेकंड यह फर्स्ट यह सेकंड अब हम थर्ड की बात करते हैं अगर हमार पास discriminant जो है भी स्क्वेर माइनस 4 AC अगर यह greater than zero आजाए यह जो discriminant है वो zero से बड़ा आजाए तो हमार पास roots जो है वो अन इक्वल होंगे रेल भी होंगे इसमें भी रेल भी होंगे इसमें मैटरी होंगे तो roots जो है वो रेल भी होंगे और अन इक्वल भी होंगे और रेशनल भी होंगे अगर greater than zero आता है तो अन इक्वल रेशनल और इसके बाद हमार पास रेल भी होंगे तो यह तीन रेल भी होंगे अगर less than zero आता है तो roots imaginary अन इक्वल और इर्रेशनल होंगे और अगर हमारे पास वह greater than zero आता है अगर perfect square होगा तब ही greater than zero तो roots अन इक्वल होंगे रेशनल भी होंगे और रेल भी होंगे तो चले हमने यह सीख लिया है कि जो roots की नेचर है वो कैसे बताएंगे अब question number two का first part हम solve करेंगे और हमें question दिया हूँ है x square minus 23x exercise है markas 1.2 और question number two का first part हम solve करेंगे equation हमें दिया है x square x square minus 23x और next हमें जो दिया हूँ है वह है plus 12 equal to 0 यह में है first question दिया हूँ है x square minus 23x plus 12 is equal to 12 120 is equal to zero अब हम यहां से पहले discriminate find करेंगे a हमार पास 1 आ जाएगा b मार पास minus 23 and c is equal to 120 आ जाएगा चले अब हम यहां से discriminate find करेंगे मार पास फार्मुलता minus 4ac b square minus 4ac अब यहां पर values put करेंगे चले तो b की value हमार पास है minus 23 इसका square लेंगे minus 4 into a की value 1 है और 120 है तो अब हम इनको square कर लेंगे 23 का हमार पास जो square आता है 529 असलों माइनस का square है तो इसलिए plus हो जाएगा इसी तरह minus 120 को 4 से multiply करेंगे 08 and 480 चले अब हम इसको minus करेंगे तो 9 और 49 हमार पास discriminant जो है वो 49 आ चुका है तो हम देखते हैं यह perfect square है तो अगर perfect square है तो यह 0 से भी greater है रूट्स है वो रेल होंगे और रेशनल भी होंगे तो discriminant जो है वह मारे पास 7 का square यह नहींगे perfect square बन चुका है discriminant is perfect square तो रूट्स हमारे पास हम इनकी नेचर लेखेंगे यहां पर लेखेंगे रूट्स यह इस कांसर है रूट्स हार रेल होंगे उसके बाद अन इकॉल होंगे और उसके बाद अबर पास रेशनल होंगे रियल होंगे अन इकॉल होंगे रेशनल भी होंगे चले उसके बाद हम बात करेंगे कि इसको प्रूफ करेंगे चेक करेंगे इसको तो चेक हम करने के लिए फार्बला लगाएंगे by using quadratic formula लाएंगे जब हम quadratic फार्बल लगाएंगे वह पर पास होता है एक्स इकल टू माइनस बी प्लस माइनस के रूट आफ दी स्केर माइनस फोर रेसी ओवर टू ए एक्स इकल टू माइनस हमारे पास आजाएगा और बी की वैल्यू हमारे पास है माइनस फॉन्टी थ्री प्लस माइनस बी स्केर माइनस फोर रेसी की वैल्यू हम निकाल चुके हैं वह है सैवन स्केर इंटो वन कि एक्स एक वैल्यू वहरा पास बन है यह से कैंसल आउट हो जाएगा और हमारे पास जो आंसर है वहार टून्टी थ्री क्यूंकि माइनस माइनस फ्लस हो जाएगा प्लस माइनस सैवन ओवर तो आप यहां से देख सकते हैं एक बार दो केसे बना लाएंगे बार एक प्लस में हो जाएगा है एक माझस में तो जो आंसर है वह वह पास un equal और रेयल भी आएगा और रैशंवल भी होगा तो यह माइरम पास औसर आचुका है इसका स्वार्ट माझस में अब हम कोईसर नाबर wants to का second part solve करेंगे उसमें भी हमने यह बताना है कि हमारे पास पर ना आये तो हमार पास वो irrational होंगे अनिकोल रेल और और इर्रेशनल होंगे चले कोश्चन नमबर टू का हम सेकंड पार सॉल करते हैं सेक्विशन हमें दिए तू एक्स केर एक्स केर प्लस 3x प्लस 7 यह हमें एक्विशन दिए है अब हम यहां से a b c की वैली निकालेंगे a मार पास 2 है b मार पास 3 है c मार पास 7 है तो अब हम इनकी वैल्यूस हम डिस्क्रेमिनेट फाइंट करेंगे पहले b स्केर माइनस 4ac तो b स्केर हमार पास आ जाएगा 3 स्केर माइनस 4 इंटू 2 and c की वैल्यूस 7 है तो 9 माइनस 7 56 आ जाएगा तो डिस्क्रेमिनेट हमार पास आ जाएगा इस इक्वल टू 59 56 में से माइनस करें 45 आ जाएगा माइनस का तो हमार पास आंसर आ गया माइनस 45 अब यह हमार पास जो डिस्क्रेमिनेट है वह लेस दन जीरो आ चुका है तो इसका बदर रूट्स अमेजिनरी होंगे अन इक्वल होंगे और रैशनल होंगे तो हम यहां पर लेखेंगे डिस्क्रेमिनेंट इसक्रेमिनेट है इसक्रेमिनेट होंगे और उसके बाद वह हमार पास अन इक्वल भी होंगे तो तो हम फारव लगाएंगे असलिए इसक्रेमिन फैर माइनसुड के रूट-a तो ए माइनस बेक कि वैलिय की भी मार पास है 3 plus minus square root of B square minus 4 AC महरे पास आचुका है minus 45 divided by 2 into A की value महरे पास 2 है X is equal to minus 3 plus minus यहाँ पर minus 45 divided by 4 जब हमारे पास square root में minus आजए तो इसका मतलब होता है IOTA क्योंकि हमारे पास IOTA जो होता है square root of minus 1 तो यहाँ पर minus हमारे पास अगर square root के अंदर आजए तो root जहें वो imaginary होंगे hence proof roots are imaginary इसी दर हम question number two का third part solve करेंगे हमने इसमें भी nature बतानी है कि अगर हमारे पास देखे ना आजए equal to zero discrimination तो roots वो real भी होंगे equal भी होंगे अगर less than zero आजए imaginary होंगे अगर greater than zero आजए और perfect square हो तो rational होंगे unequal होंगे real होंगे अगर perfect square नहीं है तो हमारे पास unequal होंगे irrational होंगे और real होंगे चलें question number two का third part हम solve करेंगे हम equation दोगे 16x square minus 24x और इसी तरह जो मैं constant दिया हो वो plus nine equal to zero अब हम a, b, c की value निकाल लेंगे और c हमारे पास nine दिया हो है और हम discriminant लिखेंगे यहाँ पर b square minus four ac इसमें values put कर देंगे b हमारे पास है 16 का square minus four into a हमारे पास sorry, b जो है उसकी value मारे पास minus 24 है b की value minus 24 इसका square minus four into a की value 16 है और c की value मारे पास nine है अब हम इनको multiply कर लेंगे discriminant 24 का square निकालेंगे 576 और इसी तरह minus लगाएंगे 4 को 16 और 9 से multiply कर देंगे 576 आगे तो अब देखें कि इसका answer 0 आगा है discriminant जो है वो 0 discriminant is equal to b square minus four ac is equal to 0 हमें पता है अगर equal to 0 हो तो equal rational और real होंगे तो हम यहां पर लिख देंगे रूट्स आज इक्वल इसको प्रूब कर रहेते हैं क्या वाकिया ऐसा होगा तो हम quadratic formula लगाएंगे x is equal to minus b plus minus square root of b square minus 4ac over 2a तो x is equal to minus b की value हमारे पास है minus 24 plus minus square root of 0 आजएगा क्योंकि b square minus 4ac की value हमने 0 निकाल है तो x is equal to minus minus plus हो जाएगा 24 plus minus 0 divided by 32 तो हम यहां से 2 cases बना लें तो देखें हमारे पास x is equal to 24 plus 0 over 32 इसी तरह x is equal to 24 minus 0 over 32 तो हमारे पास answer जो आ रहे है वो 24 over 32 और यहां पर भी answer आ है वो 24 over 32 तो answer जो है वो equal आ चुके हैं तो हमें पता है roots जो है वो equal है rational भी है और real भी है इसी तरह हम question number two का fourth part solve करेंगे उसमें भी हमने यहीं बताना है कि roots की nature कह है तो अगर perfect square आ जाए तो उसके लिए हम कहेंगे को rational है अगर perfect square ना आए तो irrational है un equal होंगे और real भी होंगे imaginary सिर्फ एक ही condition में हो सकते हैं अगर square root में माइनस आजाए तो चलें यह जिस्क्रेमिनेट की value जो है वो less than zero आजाए question number four हमें दियो है 3x square plus 7x और यह question दियो है माइनस 13 equal to zero हम यहां से ABC की value निकाल लेंगे तो अब हम डिस्क्रेमिनेट निकालेंगे अब हम यहां पर values put करतेंगे डिस्क्रेमिनेट is equal to b की value 7 है माइनस 4 and 2 a की value माइनपा 3 है और c की value माइनस 13 है तो 49 डिस्क्रेमिनेट माइनस माइनस प्लस हो जाएगा 4 को 3 और multiply by 13 करेंगे तो हमारे पास आंसर आगया 156 अब हम इनको add कर लेंगे 5 0 & 2 205 आ गया ठीक है यह डिस्क्रेमिनेट हमारे पास आचुके है हम देख रहे हैं यह perfect square नहीं है लेकन greater than 0 है तो जब perfect square नहीं होगा greater than 0 होगा तो मारे पास जो रूट्स हैं वो रैशनल हो इर्रैशनल होंगे जब perfect square यहां पर मैं लीक भी देता हूं कि in case of perfect square और जब perfect square नहीं होगा तो irrational होगे तो यहां पर डिस्क्रेमिनेट is equal to b square minus 4ac is greater than 0 but not perfect square so roots are real होगे unequal होगे irrational होगे चले यह हमारे पास हम बता देंगे कि इनके जो रूट्स है वो rational unequal और irrational होगे बेल होगे और unequal होगे अब हम इसको प्रूब कर लेते हैं एक्स इकल टू-b plus minus square root of b square minus 4ac over 2a तो x is equal to minus b तो minus लगाएंगे b की value हमारे पास है 7 plus minus square root of 7 square चलें b square minus 4ac की value हमने 205 निका लिए divided by 2 into 3 तो x is equal to minus 7 plus minus square root of 205 divided by 6 तो जब हम देख रहे हैं यहां से unequal root क्योंकि एक plus में चला जाए एक minus में और square root में values आगे है perfect square नहीं है तो irrational हमारे पास values होगे तो यहां से प्रूब होचका है कि इनके जो roots होगे वो real होंगे unequal होगे और irrational होगे in case of not perfect square in case of perfect square then roots है वो real, rational और unequal होगे यह हमारे पास question number two के हमने four part जाव वो solve कर ली है अब next lesson में इन्शालादाला हम question number three solve करेंगे इसी के साथ ही, Allah हापीज